दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे टी टेन मैच के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा क्रोएशिया वर्सेस स्लोवेनिया के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको यही मिलेगी। अगर मैं आपको रीसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताता हूँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में आप ही क्लीन स्वीप ही करा है दोस्तों, इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। बात करें हमारी टीम के बारे में, तो विकेट कीपर में आपके पास रमनजोत सिंह का सबसे पहले ऑप्शन है, जो कि ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच के बारे में बात करें, सोलह रन पे वैसे ही आउट हो गए थे दोस्तों, बट अगर उससे पहले कुछ मैचेस आप देखते हो वहाँ पे इन्होंने अच्छी फॉर्म दिखाई थी। थर्टी रन इन्होंने करे थे, फोर्टी सेवन रन इन्होंने करे थे दोस्तों, ट्वेंटी नाइन रन इन्होंने करे थे। ये रिसेंट के कुछ मैचेस है। बाकी जो इस T ten international T ten में जो पहले के मैचेस रहे इस मैच से पहले, उसमें भी अच्छा इन्होंने परफॉर्म करा है। प्लस लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग करवाई थी, लेकिन हर मैच में नहीं करवाते। अगर एज ए विकेट कीपर खेल, खेलेंगे तो फिर बॉलिंग तो करवाएंगे नहीं, अगर करवाएंगे बॉलिंग तो टॉस के बाद मैं अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे, बट अगर नहीं भी करवाते तो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो है दोस्तों, क्योंकि ताबड़तोड़ प्लेयर है। हॉक्टन का ऑप्शन तो होने वाला है, लेकिन नंबर पाँच पे बैटिंग ऑर्डर रहेगा। लास्ट मैच में भी जल्दी आउट हो गए थे दस रन पे, और उससे पहले भी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था दोस्तों। ठीक है, बॉलिंग वैसे ही करवा लेते, लेकिन अभी तो करवा नहीं रहे। इनके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कोई ऐसा खास ऑप्शन नहीं है जिनको आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो दोस्तों, इसलिए मैं सिर्फ एक विकेट कीपर रख रहा हूँ। बैटिंग के बारे में बात करें, टी शर्मा का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि नंबर पाँच पे बैटिंग करेंगे। थोड़ा सा नीचे हो जाता है यार नंबर पाँच मेरे ख्याल से, लास्ट मैच में भी नौ रन पे ही आउट हो गए थे। बाकी इतना कुछ खास इनका फॉर्म रहा नहीं है। यहाँ पे जिनको आप ट्राई कर सकते हो, मुझे लगता है मंजूर एक अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं।
हार्ड हिटर बैट्समैन है, फॉर्म अच्छी रही है, लास्ट रन में जल्दी ज़रूर आउट हो गए थे अट्ठारह रन पे, लेकिन ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इनको आसानी से अपनी टीम में लेके चल सकते हो। बाकी यहाँ खान को 40 परसेंट लोगों ने लेके तो रखा है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर इनका काफ़ी नीचे आपको नजर आने वाला है, इस चीज़ को ध्यान में रखिए। यहाँ पे ग्रुप्स को आप रखिए, ये प्लेयर आपको ओपन करते हुए नजर आएगा। हालांकि लास्ट मैच में ये प्लेयर जो है जल्दी आउट हो गया था दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह रन पे, लेकिन इनका रिकॉर्ड टी टेन का अच्छा रहा है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। बाकी यहाँ पे ऐसा कोई खास ऑप्शन नहीं है। टाइली का ऑप्शन होने वाला है दोस्तों, जो कि ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच के बारे में बात करें, बारह रन इन्होंने करे, प्लस ये आपको बैटिंग के साथ साथ बैटिंग तो ओपन में करेंगे और बॉलिंग भी करवाते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तीन हमारे बैट्समैन रहेंगे। ऑलराउंडर के बारे में बात करें, ए मिर्जा का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि नंबर चार आपको बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे दो रन पे दोस्तों, लेकिन इनका भी रिकॉर्ड अगर इस है इस सीरीज के अभी तक इतना परफॉर्म नहीं कर पाए खास, लेकिन उससे पहले अगर आप देखोगे तो भाई ये बैटिंग भी करता है और बॉलिंग भी करता है और रिकॉर्ड भी इनका अच्छा रहा है, तो मैं सजेस्ट करूँगा इनको आप ज़रूर अपनी टीम में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे एक और जैक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि ओपन करेंगे प्लस बॉलिंग करेंगे। लास्ट मिनट में पचास रन इन्होंने करे, प्लस एक विकेट भी निकाला, एक मस्त ऑप्शन हो जाते हैं। एस खान के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर तो आपको काफ़ी ज़्यादा नीचे नज़र आएगा, बॉलिंग से इनके ओवर वगैरह कर सकते हैं, तो इसलिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। बाकी ठाकुर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अभी तक इस सीरीज में इन्होंने विकेट निकाले, लास्ट मैच में भी विकेट निकाला, उससे पहले भी विकेट निकाल रहे थे। बैटिंग ऑर्डर नंबर छः पे रहता है, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो तो डेफिनेटली आप रखिए, बाकी वैसे भी आप रख सकते हैं अगर इनकी टीम बॉलिंग भी करती है तो। के कुमार का आपके पास ऑप्शन होने वाला है दोस्तों, एक और आपके पास ऑप्शन होने वाले हैं जिनको आप लेके चल सकते हो। ये जो है आपको डेथ में बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे। अभी तक हालांकि तीन मैचेस में सिर्फ एक विकेट निकाल पाए, लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाते, चार ऑलराउंडर आप लेके चल सकते हो। बॉलिंग में भी आपके पास काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। सबसे पहले एम ताहिर का ऑप्शन होने वाला है, जिनको आप इस मैच में अपनी टीम में आसानी से लेके चल सकते हो दोस्तों। नंबर तीन पे बैटिंग भी करते हुए आपको नजर आ जाते हैं। ये लास्ट मैच में शानदार पच्चीस रन इन्होंने करे, प्लस बॉलिंग भी करवाते हैं। हालांकि लास्ट मैच में विकेट नहीं निकाल पाए थे, लेकिन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। माहेश्वरी के बारे में बात करें, ये भी एक मस्त ऑप्शन है, क्योंकि नंबर चार पे बैटिंग प्लस आपको दो ओवर करवा के देंगे। हालांकि अभी तक चल नहीं पाए हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे मिकोलिक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। ग्रैंड लीग में ट्राई करिए, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है, लास्ट रन में थोड़े से महंगे साबित हुए। वी जनको का आपके पास ऑप्शन तो होने वाला है, लेकिन अगर इनके हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, विकेट लेस जा रहे, प्लस इनके ओवर भी कर सकते हैं दोस्तों।
यहाँ पे रजमलिक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जिनको आप इस मैच में अपनी टीम में लेके चल सकते हो। अगर हम इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं दोस्तों, किस नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, इंपॉर्टेंट है या नहीं इंपॉर्टेंट, देखो बैटिंग ऑर्डर तो नीचे रहेगा, सीधी सी बात, ठीक है। और लास्ट मैच में सिंगल ओवर इन्होंने बॉलिंग नहीं करी थी। इनका सिलेक्शन ज़रूर है दोस्तों, लेकिन ये कंफर्म नहीं बोल सकते कि आपको ये बॉलिंग करवा के देंगे या नहीं करवा के देंगे, ठीक है। तो ये थोड़े से रिस्की हो जाते हैं। आप एक काम कर सकते हैं, इनके प्लेस पे अभी के लिए भी जनको को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये तो आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे। हालांकि ओवर कई बार कट जाते बट मैं भी करवा ही लेते हैं। फिर भी मैं पूरा अपडेट कर दूंगा ये लास्ट प्लेयर के ऊपर कि, कि हमें किसे रखना है। बाकी कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में हम बात करें, जिनको आप इस मैच में अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। यहाँ पे टाइले एक अच्छे ऑप्शन है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग करके देंगे। जैक एक अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं दोस्तों, इनके साथ आप जा सकते हैं। बाकी स्लोवेनिया की तरफ से जिनको आप कर सकते हैं, मुझे लगता है ताहिर एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। मेरे कैप्टन इस मैच में जैक रहेंगे, वाइस कैप्टन टाइले रहने वाले। फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू है, आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगता हो तो लाइक कर देना, और यहाँ तक आ ही गए हो तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।